Welcome back guys with another video. और फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आज आपको trigonometry class 10th का प्रैक्टिस सेट शुरू करने वाला हूं। लेकिन अगर आपने प्रैक्टिस सेट के पहले के जो 6.1 है, 6.2 है वीडियो नहीं देखे तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और देखिए, वहां पे आपको सारे वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे और वहां से आप उन्हें वॉच करिएगा। मैं यहाँ पे प्रॉब्लम सेट जो है 6 शुरू करने वाला हूं, जिसमें ऑप्शन वाले क्वेश्चंस दिए गए हैं, उन्हें हम सॉल्व करेंगे कि solve choose the correct alternative option. चार ऑप्शन दिया गया है, एक आ, ये करेंगे, चूज करना है। मैंने ऑप्शन के साथ यहाँ पे question option question option question option लिख दिया, मैं सॉल्व करूंगा। लेकिन उसके पहले, डिस्कस करने के पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे जो हैं नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में हमें जरूर बताएं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखो क्या है, सबसे पहले हमारे सामने है sine theta into cos theta is equal to क्या होगा, इसमें से क्या होगा। तो देखो सबसे पहले की अगर बात करें, अगर पहले की, तो हमें क्या पता है भाई, वी नो दैट, क्या जानते हैं हम भाई, हम जानते हैं sine theta is equal to one upon cosec theta, इतना जानते हैं। अब क्या है, वन अपॉन कॉसेक थीटा है ना, कॉसेक थीटा अपॉन में इधर लेकर आओ, सो देयरफॉर क्या हो जाएगा, साइन थीटा इंटू ये चला आएगा यहाँ पे, into cosec theta is equal to one, तो देयरफॉर क्या हो गया, sine theta into cosec theta is equal to one आ गया। तो हमारा आंसर कौन सा राइट है, हमारा आंसर जो है ए जो है वो राइट है। ठीक है, इस तरह करना था। अब देखो ऐसे तो हमें डायरेक्ट चूज करना था, वो तो मैंने आपको बताया इसलिए ताकि आप ज्यादा अच्छा समझ सको। अब देखो यही चीज हम जानते हैं ना, वही चीज यहाँ पे लाओ। कॉसेक 45 उसने पूछा है, हमें यही चीज लेकर आओ, क्या, sine theta is equal to one upon cosec theta, sine theta है ना, तो यहाँ पे साइन 45 रख दो, is equal to one upon cosec 45 degree. ठीक है, करना क्या है ध्यान से देखो, साइन 45 डिग्री की वैल्यू टेबल में आप देख सकते हो, अदरवाइज आप बोलोगे तो मैं टेबल का वीडियो बना दूंगा। तो साइन 45 जो होता है वन अपॉन रूट टू होता है, इज इक्वल टू ये one upon cosec 45 degree हो गया। क्या होगा भाई, दोनों को पलट दो, सो ये root three, sorry root three कह रहा हूं, रूट टू, रूट टू ऊपर आ गया, is equal to cosec 45 यहाँ पे आ गया, तो ये हो गया कॉसेक 45 डिग्री। ठीक है, देखो ध्यान से आ गया ना, तो हमारा कौन सा ऑप्शन आया, हमारा ऑप्शन आया जो है बी, राइट ऑप्शन। ओके, अब यहाँ पे देखो one plus tan square theta, ये तो आपको पता ही है, प्रैक्टिस सेट 6.1 में हमने कितना यूज किया है कि ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी होती है, one plus Tan square theta is equal to sec square theta. बस ये हमें याद था, तो हमारे लिए ये जो है sec square theta option number C एक करेक्ट ऑप्शन है। अब करते हैं नेक्स्ट, तो अब करते हैं क्वेश्चन नंबर 4, फर्स्ट में 4 number. When we see at the higher level from the horizontal line the angle form is, देखो ध्यान से, ए एम जो है, सपोज ये जो ए एम है, ए एम ये आपका हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है। इससे जब हम ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ देखते हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है। पहले जब 6.2 का बेसिक में हमने पढ़ाया ना, उसमें ये चीजें मैंने समझाई थी। ये लाइन ऑफ विजन है, सपोज करो ए से लेके जब हम बी तक देखते हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन हॉरिजॉन्टल से ऊपर देखते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है। तो उस हिसाब से हमारा ए जो होगा angle of elevation correct option होगा, बाकी सारे जो होंगे वो नहीं होंगे। तो इस तरीके से जो है हमारे ऑप्शन वाले क्वेश्चन खत्म हो चुके हैं। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। तो अब करते हैं क्वेश्चन नंबर 2, बहुत मजेदार क्वेश्चन है। If sine theta is equal to 11/61, find the value of cos theta using trigonometric identity. Identity का यूज करना है भाई। देखो क्या करना है, हमें सॉल्यूशन करना है। सॉल्यूशन तो क्या करना है हमें, देखो हमें करना है, वी नो दैट, क्या पता है भाई हमें, क्या पता है हमें, ये चीज पता है क्या, sine square theta plus cos, cos square theta is equal to 1, ये हमें पता है। हमें निकालना क्या है, cos theta. Okay, therefore cos square theta is equal to 1 minus sine square theta. क्यों हुआ भाई, ये साइन स्क्वायर थीटा को इक्वल के उधर लेकर जाओ। फिर यहाँ पे क्या हो गया, therefore cos square theta is equal to, देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है 1 minus sine square theta, sine theta की वैल्यू कितनी, 11/61, इसका जो है स्क्वायर कर दो, क्या हो जाएगा 1 माइनस 11 का जो है ना स्क्वायर, 11 का स्क्वायर कितना होता है 121 अपॉन 61 का स्क्वायर, 61 का जब स्क्वायर करोगे तो 3721 आएगा। आप मल्टीप्लाई करेंगे, मैं कर लिया हूं, मुझे याद है, डायरेक्ट कर लिया इसीलिए। तो इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, 3721, उसके बाद में माइनस वन टू वन अपॉन में 3721, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे cos square theta, therefore cos square theta, okay. अब देखो यहाँ पे क्या हो गया, therefore cos square theta is equal to, ये देखो 1 में से 1 गया तो 0, 2 में से 2 गया तो 0, 7 में से 1 गया तो 6, 3 में से कुछ नहीं गया तो ये, और फिर उसके बाद 3721, ठीक है। अब देखो क्या हो जाएगा, देयरफॉर, देयरफॉर अच्छे से करते हैं, कॉस थीटा स्क्वायर हटाए तो यहाँ रूट लग जाएगा 3600 एंड 3721, ठीक है। तो अभी देखो क्या हो जाएगा, therefore Cos theta is equal to thirty three thousand six hundred जो होता है वो रूट में होता है ना, तो उसकी वैल्यू जो होती है सिक्सटी, क्योंकि वो सिक्सटी का स्क्वायर होता है, और ये तो हमें पता ही है सिक्सटी वन का स्क्वायर, सो ये सिक्सटी वन का स्क्वायर। बस इस तरीके से करना था, बहुत ही आसान था। और अगर आपको लिखना है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ओके फ्रेंड्स, तो अब करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, if tan theta is equal to two, find the values of other trigonometric ratio. Other trigonometric ratio मतलब क्या, मतलब tan है तो हमें क्या पता करना है, टू फाइंड लिख लेते हैं भाई, टू फाइंड। बाकी सारे बचे कुचे कौन कौन है, साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन है, साइन कॉस टेन, फिर कॉसेक थीटा, और क्या है, और है सेक थीटा, और है क्या कॉट थीटा। इतना आ, हाँ इतना छह होते हैं, पांच हमें निकालने, एक दिया है। तो देखो टेन से हम क्या निकाल सकते हैं, टेन से हम सेक निकाल सकते हैं। कैसे बताता हूं। सॉल्यूशन, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का यूज करेंगे। कौन सा, वी नो दैट, क्या पता है भाई हमें, हमें पता है one plus tan square theta is equal to sec square theta, ठीक है। ओके देखो ध्यान से, one plus tan square theta, so ये वन है, plus tan square theta, tan की जगह टू है, सो टू का square is equal to sec square theta. Okay तो अभी देखो क्या होगा, वन का वन ही होगा प्लस टू का स्क्वायर जो होगा फोर होगा, और ये हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। तो यहाँ क्या हो गया, one plus four five is equal to sec square theta. अब क्या होगा, स्क्वायर जो है हटेगा तो यहाँ पे रूट लगेगा, सो देयरफॉर, देयरफॉर रूट में five is equal to sec square theta, sorry sec square theta नहीं, ये सेक थीटा होगा, स्क्वायर हट जाएगा तो, तो ये हमारा जो है सेक थीटा जो है हो गया। ओके अब सेक निकालना, अब हमें कॉस निकालना है, सो देयरफॉर यहाँ पे डायरेक्ट कर लो, cos theta is equal to one upon sec theta. Okay so therefore cos theta is equal to one upon sec theta, क्या है रूट फाइव है, तो यहाँ पे रूट में फाइव लिख दो, बस भाई हमारा कॉस भी निकल गया। देखो क्या हुआ, टेन से सेक निकाले, सेक से कॉस निकाल लिए, अब कॉस की मदद से साइन निकाल लेते हैं, ठीक है। कैसे, यहाँ पे देखो ध्यान से, बहुत आसान है, ठीक है। कैसे, हमें पता है यहाँ पे फिर से हमें पता है since sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है, हमारे पास कॉस थीटा है ना, उसी की मदद से निकालते हैं। क्या होगा, therefore sine square theta is equal to one, cos square को इधर लेते जाओ तो ये कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है, one minus cos square theta क्या हो जाएगा, Therefore sine square theta is equal to one minus cos square theta, one upon five है, सो वन अपॉन रूट में फाइव है, ठीक है, उसका जो है होल स्क्वायर कर लो, ये वन है, ठीक है, माइनस वन का स्क्वायर वन ही होता है, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव हो जाएगा, ठीक है। सो देयरफॉर यहाँ पे क्या हो गया, sine square theta. So therefore sine square theta is equal to, इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करो, फाइव वन जा फाइव, वन वन जा वन अपॉन में फाइव। अब यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, therefore sine square theta is equal to, ये जो हो जाएगा फोर अपॉन फाइव। अब देयरफॉर जो यहाँ पे sine theta is equal to क्या होगा, रूट में फोर अपॉन फाइव होगा। रूट क्यों, यहाँ स्क्वायर है, स्क्वायर हटेगा तो रूट लगेगा। सो देयरफॉर हमारा साइन थीटा क्या आ गया, वो आ गया two upon root two, four के ऊपर टू, और रूट जो है फाइव के ऊपर नहीं हट पाएगा, ठीक है। तो ये इतना आ गया। तो यहाँ पे ध्यान से देखो हमको क्या मिल गया, साइन थीटा। साइन की मदद से हम कॉसेक भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पे therefore cosec theta is equal to क्या होता है, वन अपॉन साइन थीटा होता है। तो वन अपॉन साइन थीटा होता है तो मतलब हो गया कि उसका उल्टा। तो यहाँ पे देखो therefore cosec theta is equal to one upon sine, sine को जस्ट पलट दो, तो यहाँ पे रूट में फाइव अपॉन में टू, तो ये आपका हो गया कॉसेक थीटा। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है कॉट थीटा निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो cot theta is equal to one upon tan theta, ठीक है। So therefore cot theta is equal to one upon tan, one upon tan theta क्या है भाई, वो है टू, लो कॉट थीटा भी आ गया, तो निकल गया ना sec theta, cos theta, sine theta, cosec theta, cot theta, सारी चीजें निकल गई। हमें इसी तरीके से ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का यूज करके हमें निकालना था, और भी चीजें हम और भी क्राइटेरिया का यूज करके निकाल सकते थे, लेकिन हम ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी का यूज करके निकाले। इसी तरह अगर आपको इसे लिखना हो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ फ्रेंड्स। तो अब करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्या दिया हुआ है देखो, if sec theta is equal to thirteen upon twelve, find the values of other trigonometric ratio. भाई sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, cosec theta, just पहले क्वेश्चन की तरह हमें पूरा फाइंड करना है। तो कैसे हम फाइंड करेंगे, चलो करते हैं one by one solution. Okay, अभी देखो हमारे पास क्या दिया हुआ है, हमारे पास दिया है सेक थीटा, ये दिया है। अच्छा क्या होता है, सपोज करो कि अगर मैं ऐसा कहूं कि cos theta is equal to one upon sec theta होता है, ठीक है। देखो ध्यान से, देयरफॉर, देयरफॉर क्या होगा, cos theta is equal to one upon sec theta, one divide by sec theta. Okay, so क्या होगा, therefore cos theta is equal to 1 divide by, divide by sec theta. Sec theta की वैल्यू हमारे पास कितनी है, थर्टीन अपॉन ट्वेल्व है। Therefore cos theta is equal to, इसे पलटना पड़ेगा, 1 into twelve upon thirteen. So therefore cos theta is equal to ये हो गया ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। मैं जो है ना, मैं डायरेक्ट कर सकता था, लेकिन मैंने ऐसा बताया ताकि आपको समझ में आए। आगे से मैं डायरेक्ट करूंगा तो आप समझ लेना कि वन अपॉन सेक थीटा का मतलब कॉस थीटा की वैल्यू क्या होगी, अगर सेक थीटा थर्टीन अपॉन ट्वेल्व है तो कॉस थीटा ट्वेल्व अपॉन थर्टीन हो जाएगी, और वो ऐसे ही होती है, ऐसे ही, ठीक है। तो अब देखो हमें क्या करना है, कॉस थीटा आ गया, सेक थीटा आ गया, ठीक है, हमारा कॉस थीटा निकल गया। अब कॉस थीटा की मदद से हम साइन थीटा निकाल सकते हैं, ठीक है। कैसे निकालेंगे देखते जाओ ध्यान से। Since sine square theta plus cos square theta is equal to 1 होता है, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखो, हमें साइन स्क्वायर थीटा निकालना है, so therefore sine square theta is equal to 1, इसे उधर लेते जाओ, माइनस कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब देखो ध्यान से क्या हो जाएगा, therefore sine square theta is equal to 1 minus cos square theta twelve upon thirteen, तो ये ट्वेल्व अपॉन थर्टीन का जो है होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। सो अब यहाँ पे क्या होगा, therefore sine square theta is equal to 1 minus twelve का स्क्वायर 144 अपॉन थर्टीन का स्क्वायर 169, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे cross multiply, therefore sine square theta is equal to one sixty nine one जा one sixty nine minus one forty four one जा वन फोर्टी फोर और वन सिक्सटी नाइन। तो अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पे जो है साइन थीटा बचेगा और यहाँ पे रूट लगेगा, और 169 में 144 निकालेंगे तो यहाँ पे देखो 5 बचेगा और यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा 2 बचेगा और अपॉन में 169। ओके, सो देयरफॉर यहाँ पे ध्यान से देखो, therefore sine theta is equal to क्या हो जाएगा, 25 किसका स्क्वायर रूट होता है, 5 का, अपॉन 169 तो 13 का ही है। साइन थीटा निकल गया हमारे पास 5 अपॉन थर्टीन। अब साइन थीटा की मदद से ही हम कॉसेक थीटा भी निकाल लेते हैं। क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे देखो therefore cosec theta is equal to 1 upon sine theta होता है भाई, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, therefore cosec theta is equal to क्या हो जाएगा, 1 अपॉन साइन। यहाँ पे भी देखो मैंने क्या बोला था कि कॉस थीटा अगर सेक थीटा थर्टीन अपॉन ट्वेल्व है तो कॉस थीटा ट्वेल्व अपॉन थर्टीन होगा, तो साइन थीटा फाइव अपॉन थर्टीन है तो कॉसेक जस्ट उसका उल्टा, तो यहाँ पे थर्टीन अपॉन फाइव आप इसे ऐसा डायरेक्ट लिख सकते हो, ठीक है। इस तरीके से जो है हमारा ये निकल गया। क्या निकल गया, अब हमें क्या निकालना है, हमें टैन और कॉट निकालना है। क्यों, हमने क्या किया, सेक से कॉस निकाला, कॉस से साइन निकाल लिया, ठीक है, साइन से कॉसेक निकाला, अब हम टैन निकालेंगे। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे देखो टेन थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा बराबर होता है sine theta upon cos theta, ठीक है। आ, ओके, अब देखो क्या हो जाएगा, therefore, therefore tan theta is equal to, मैं कहूंगा sine theta divide by cos theta, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, ठीक है। देयरफॉर हमारा tan theta is equal to sine theta क्या है भाई, साइन थीटा अभी हमने निकाला फाइव अपॉन थर्टीन, ठीक है, तो ये five upon thirteen divide by cos theta, cos theta क्या है ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, तो ये हो गया ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, ठीक है। सो देयरफॉर हमारा क्या हो जाएगा, tan theta is equal to क्या होगा भाई, देखो ये है फाइव अपॉन थर्टीन, ये जो है डिवाइड है मल्टीप्लाई हो जाएगा, हमको एक का रेसिप्रोकल लेना पड़ेगा जब हम दो रेशियो को जो है डिवाइड करते हैं तो। तो देखो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान से देखो ये थर्टीन ये थर्टीन कट जाएगा। सो देयरफॉर हमारे पास टेन थीटा की जो वैल्यू आएगी थर्टीन, यहाँ पे फाइव वन जा जो है फाइव और ये ट्वेल्व वन जा जो हो जाएगा ट्वेल्व हो जाएगा। तो इस तरह हमारा टेन थीटा भी निकल जाएगा। अब हम टेन की मदद से कॉट निकालेंगे। सो सिंस क्या होता है, कॉट थीटा जो होता है, कॉट थीटा वो इक्वल टू होता है वन अपॉन टेन थीटा होता है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, देयरफॉर जो हमारा कॉट थीटा होगा ना, कॉट थीटा वो क्या होगा, टेन का उल्टा वन अपॉन टेन थीटा, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व अपॉन में फाइव हो जाएगा। इस तरीके से जो है हमारा ये सारा सॉल्यूशन निकल गया, अदर ट्रिग्नोमेट्रिक पांच ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकल गया। सब एक रेशियो दिया हुआ है तो हम पांच रेशियो निकाल सकते हैं। अगर आपको ये सॉल्यूशन समझ में आया और आप लिखना चाहते हो तो इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब इस क्वेश्चन में, इस वीडियो में मैं यहीं तक रुकता हूं, और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर करिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और अगला वीडियो बहुत जल्द आपको मिलेगा। चलिए, वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.